पुलिस लाइन टाकली के सद्वावना हॉल में वातावरिन बेहरी पारिवारिक्स नेहमें और उत्सव भरा था अवसर था अनाद दिव्यांग वर्षा और समीर के परिणे उत्सव का समाद सिवक शंकर बाबा पापड़कर की मानस कन्या वर्षा और मानस पुत्रस समीर की शादी की जिम्मिदारी खुद ग्रुह मंतरी अनिल देश्मुक ने वर्षा के पिता के रूप में कन्यादान करन निभाई समिर के पिता के रूप में जिलहादिकारी रविंद्र ठाकरे वो उनकी पत्नी जोटसना ठाकरे ने सारे रस्मों पूरे किये बारात का स्वागत अनिल देशमुक ने किया और वर्षा की डोली भी उन्होंने ठाकरे के साथ उठाई देशमुक वो उनकी पत्नी आरती देशमुक ने वर्षा का कन्यादान किया पूरा परीसर किसी रजवाडे से कम नहीं लग राथा इसमारों में पालकमत्री नितन राउत ने वरवधु को भावी खुशाल जीवन के लिए अशिर्वाद दिया प्रभाकर राव वैध्य, सांसत कृपाल तुमाने, सरसंग चालक मोहन भागवत, विधायक विकास ठाकरे, मोहन मते, विकास कुम्भारे, अनीस एहमत, रंजीत देशमुक, रमेश बंग, सतिश चतुरवेदी, दत्ता मेगे, गिरीश गांधी, माधुरी चिर्के वैद, सलेल देशमुक, सेयो योगेश को मेज कर, वह सभी विभाक की वरिष्ट अधिकारी उपस्तित थी, वर्षा समीर ने जब शादी की इच्छा जताई, तो पापड़कर ने ग्रुह मंत्री को बाल आश्रम के दोरे के दोरान जानकारी गी थी, तब उनोंने वर्षा के कन्यादान की जिम्मेदारी खुद ली थी, पिछले तीन दिनों से उनके वजिलहादिकारी के घर वर्षा व समीर की शादी की रस्मे आयोचित की जा रहे थी, शनिवार को हल्दी की रस्म पूरे की गए थी, उसके बाद काफी धूमधाम से वह आलिशान तरीके से दोनों का विवा उ मतिमंद मुखबदीर अनातालय के सुपूर्ट कर दिया था, समाच से वी शंकर बाबा पापड़कर ने उसे अपना नाम देकर मानस पुत्री बना लिया, उसे शिक्षित कर स्वालम भी बनाया, इसी तरह डोमवली में लावारे स्थित में दो वर्ष का बालक समीर मिला था उसे भी पापड़कर के अनातालय में सुपा गया, उन्होंने उसे भी सात्वी कक्षा तक की पढ़ाया और नौकरी लगवा दी, समीर अपने पैरों पर खड़ा हुआ तो उसने वर्षा से विवा करने की इच्छा चताई, दोनों का परिवार बसाने के लिए उनके लें स् पतंत्रगर की व्यवस्ता भी पापड़ करने ही की, यह जोडी अब जीवन साथी बन गई है, दोनों के चेरे में खुश्या दमक रही थी